हेलो एवरीवन, MargBooks के इस वीडियो में आज हम कंट्रोल रूम के कस्टमर नेम ऑप्शन पर बात करेंगे। तो इसके लिए पहले आप डैशबोर्ड से सेटिंग्स पर आएंगे, कंट्रोल रूम के कॉरेस्पॉन्डिंग कॉन्फ़िगर बटन पर क्लिक करेंगे और यहाँ कस्टमर नेम सर्च करके कस्टमर नेम को येस करके एस्केप की प्रेस करेंगे और चेंजेस को सेव कर देंगे। इसके बाद अब सेल बिल पर आते हैं तो आप देखेंगे कि अब यहाँ मोबाइल नंबर, कस्टमर नेम की फील्ड्स इनेबल हो गई है और इन फील्ड्स को इनेबल करने का ये बेनिफिट है कि रिटेल में फास्ट बिलिंग होती है और बिलिंग के टाइम कस्टमर से उनका मोबाइल नंबर पूछकर उनकी बिलिंग कर दी जाती है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको बार बार लेजर क्रिएट ना करना पड़े तो आप कस्टमर नेम फील्ड को इनेबल करके बिलिंग के टाइम कस्टमर का मोबाइल नंबर एंटर करके फास्ट बिलिंग कर पाएंगे और साथ ही आप कस्टमर भी क्रिएट कर पाएंगे। अब इसे सेव करते हैं। अब यहाँ कस्टमर का मोबाइल नंबर और नेम फीड हो गया है। अब बिल को सेव करते हैं और अब आप बिल बनाने के बाद कस्टमर को उनके व्हाट्सएप पर बिल भी भेज सकते हैं। तो इस तरह वीडियो में दिखाए गए प्रोसेस को फॉलो करके आप मोबाइल नंबर और कस्टमर नेम की फील्ड्स इनेबल कर सकते हैं। Thanks for watching.